नमस्कार दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel target with S K में। दोस्तों, आज हम नंबर सिस्टम का जो एसएससी सीपीओ में 13 मार्च 2019 को इवनिंग शिफ्ट में जो सवाल आया था उसका इजी सॉल्यूशन देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि what is the sum of digit of the least number which when divided by 15, 18 and 42 leaves the same remainder 8 in each case and is also divisible by 13। वो कह रहा है कि हमें उस नंबर का डिजिट सम बताना है जिसको 15, 18 और 42 से विभाजित करने पर प्रत्येक से 8 शेषफल दे और वो संख्या 13 से भी विभाजित हो। तो हम, हमें अगर इसका शॉर्ट सॉल्यूशन करना है तो हमने देखा कि अगर वो संख्या 18 से डिविजिबल थी तो वो 9 से भी डिविजिबल होगी, अगर वो 9 से डिविजिबल होगी तो शेष 8 दे रहा है। इसका मतलब, इसका मतलब हुआ कि उसका जो डिजिट सम होगा वो भी शेषफल के बराबर होगा, यानी जो 8 शेषफल दे रहा है तो इसका मतलब जिसका डिजिट सम 8 होगा वही हमारा आंसर होगा। इसमें देखें 5 2 7 ये हमारा आंसर नहीं होगा, 4 2 6 ये भी हमारा आंसर नहीं होगा, 2 2 4 ये भी हमारा आंसर नहीं होगा, 6 2 8 यही हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए आपको मैं बताता हूँ, अभी आपको हो सकता है समझ में ना आया हो। तो जैसे अगर मैंने कोई संख्या ले ली जो 9 से 18 से डिविजिबल है तो स्वाभाविक है वो अठा-, 9 से डिविजिबल तो होगी ही होगी। तो मैंने कोई संख्या अगर ली, जैसे मैंने कोई संख्या 17 ली, अगर मैं उसको 9 से डिवाइड करूँगा, ठीक है, तो ये कितना रिमाइंडर देगा, 8 रिमाइंडर देगा। तो अगर आप इस संख्या का डिजिट सम देखेंगे तो कितना आ रहा है, रिमाइंडर के इक्वल आ रहा है वन प्लस सेवन एट। ऐसे ही अगर आप कोई भी संख्या ले लें जो ने-, 9 से डिविजिबल हो, जितना शेष वो दे रहा है तो वो शेष उसके डिजिट सम के बराबर हो जाएगा। जैसे मैंने 13 संख्या ली, अगर मैंने 9 से इसको डिवाइड किया तो कितना शेष आ रहा है, 4। अब इसका डिजिट सम करिए, जो संख्या थी 1 और 3 4। आशा है कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब अगर आपको इसका बेसिक जो सॉल्यूशन है वो अगर देखना है तो वो कैसे करेंगे, हमें क्या करना है कि 15, 18 और 42 का एलसीएम लेना है। अगर 15, 18, 42 का एलसीएम लेंगे तो 15 को हम क्या लिखेंगे, पाँच इंटू तीन, इसको हमने क्या लिखा नौ इंटू दो, और इसको 42 को हमने क्या लिखा छः सात बयालीस, छः गुणा सात। अब हमने देखा कि जो ये पाँच गुणे तीन था, हमने देखा 3 की पावर मैक्सिमम किसमें है, तो नौ, नौ दो पावर है, 9 ले लिया हमने। फिर हमने देखा कि 2 की पावर कितनी है, तो हमने 1 ये ले लिया, 2 ले लिया। फिर हमने देखा कि 5 भी है और 7 भी है, ये इसका एलसीएम हो जाएगा। पाँच दूनी दस, दस सत्ते सत्तर और सतनम तिरसठ, यानी 630 इसका एलसीएम हो जाएगा। अगर 630 इसका एलसीएम हुआ तो वो संख्या क्या हो जाएगी, 630 का मल्टीपल के और वो आठ शेष दे रहा है तो प्लस आठ, और वो संख्या किससे डिवाइड है, तेरह से, तो हम तेरह से इसको डिवाइड करेंगे। जब हम इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं छः सौ चौबीस के प्लस सिक्स के प्लस एट और डिवाइड बाई तेरह। अगर हम इसको देखें कि जो सिक्स के और प्लस एट है, अगर ये तेरह से डिवाइड करेंगे तो के की वैल्यू मान रख के देखेंगे हम, अगर एक रखेंगे तो यहाँ कितना आएगा, ये तो पूरा पूरा 624 तेरह से डिवाइड हो जाएगा, लेकिन सिक्स के प्लस एट ये डिवाइड नहीं होगा, तो के के किस मान के लिए ये डिवाइड होगा, तो के बराबर अगर एक रखेंगे तो ये छः आठ छः चौदह ये नहीं डिवाइड होगा, दो रखेंगे तो छः दूनी बारह और आठ बीस ये भी नहीं होगा, अगर तीन रखेंगे तो छत्तीस अठारह और आठ छब्बीस, तेरह दूनी छब्बीस ये डिवाइड हो जाएगा। इसका मतलब है के बराबर तीन पर ये मान, ये समीकरण सेटिस्फाई हो गया, कितने पे, के बराबर तीन पर। तो ये वैल्यू हमें किस में रखनी है, इस वाले समीकरण में के बराबर तीन हमें रखना है। तो के बराबर अगर तीन रखेंगे तो इसका जब हम 630 मल्टीप्लाई तीन प्लस एट अगर हम करेंगे तो ये कितना आएगा, जीरो नौ और ये प्लस एट, अगर हम इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा ये अठारह सौ अंठानवे। अब इसका डिजिट सम पूछा है उसने, तो आठ आठ सोलह, सोलह एक सत्रह और सत्रह नौ छब्बीस, तो इसका डिजिट सम कितना आया छब्बीस। यही इस सवाल का आंसर है। देखो हमने कितनी आसानी से पहले जो शॉर्ट सॉल्यूशन देखा, हमने कितने जल्दी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you.